नमस्कार दोस्तों मेरे यूटीब चैनल में फिर से आपका स्वागत है दोस्तों आज हमारे पास है हीरो स्पिलेंडर प्लस इसका आज हम रिव्यू करेंगे और देखेंगे सब कुछ डिटेल में तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट तो सबसे पहल तो यहाँ पे आपको दोस्तोude में देखने को मिल जाती है काफी अच्छी डिजैन में यहाँ प there को की ब्रेंडिंग मिल जाती है उसके बात करें जंप की तो जंप काफी अच्छे हैं काफी सही है मैंने लगा के देखे हैं काफी आपको मस्त जंप मिल जाते हैं काफी अच्छे जंप मिल जाते हैं अब दोस्तों बात कर इसकी इंडिकेटर की तो यहाँ पे आपको बूच दिया गया है इंडिकेटर में तो अगर यह बाइक इसके बोर्ड की बारे में तो दोस्तों यहां पर आपको काफी अच्छा बोर्ड देखने को मिलता है यहां पर दोस्तों आपको हीरो की ब्रेंडिंग देखने को मिलती है उसके बाद दोस्तों स्प्लेंडर प्लस का ब्रेंडिंग देखने को मिल जाता है उसके बाद दोस्तो यहां पर आपको 3 sensor मिल जाता है अगर हम तीनो sensor की और थोड़ा detail में देख लेते हैं तो दोस्तों यह जो है वो stand वाला sensor है इसमें अगर आपका bike में stand जो लगा है अगर वो लगा है या नहीं वो यहां पर आपको दिखा देगा अगर नहीं लगा है तो यहां पर light on रहेगी अ नहीं यह से पता चल जाएगा अब दोस्तों सेंसर की बात हो गए अब हम आते हैं इसके इसके शेल्फ की और तो अपको काफी अच्छा दिया गया है चोटा सा बटन है याद रहे दुस्तों यहाथ रियस है और दुस्तों यहाँ पर आपको एक कीख भी प्रोईट की गया तो आप कीक से और से दोनों हुई की और से इसको स्टार्ट कर सकते हैं बात कर लेते हैं इसकी टेंक के बारे में तो दोस्तों काफी अच्छी है काफी सही है इसकी क्वालटी भी काफी अच्छी है और आठ या नो लिटर की टेंक है मैं भूल गया हूं मैं आपको पर वगरा की extra sweet देखने को नहीं मिलती है बात कर इसकी सीसों के बारे में तो यहां पर इसके सीसे थोड़े छोटे दिये गए हैं mirror पर काफी अच्छे हैं काफी व्यू भी इसमें काफी सही आ रहा है अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी sit के बारे में तो दोस्तों sit काफी अ पाना है तो यहां पर black frame यहां आ जाएगी यहां तक की यह भाग निकल जाएगा अब दोस्तों यहां पर पीछे आ जाते हैं तो यहां पर पीछे आप देख सकते काफी अच्छा यहां पर fan यह वील फ्रेम यूस किया गया यहां पर एक radium मिल जाता है यहां पर आपको brake light ल यहां पर आपको यह पेर रखने के लिए stand जिल जाते हैं अगर हम इसके engine के बाद कर लेते हैं दोस्तों तो दोस्तों यहां पर इसकी engine जो है वो BS6 के base पर बना है दोस्तों यहां पर आपको कोई भी carbator देखने को नहीं मिलता है नहीं कोई काक देखने को मिलता है यहां पर दोस्तों फ्यूल पॉंप के बेस पर यह बाइक का एंजिन जो है वो चलता है यहां पर फ्यूल पॉंप दिया गया है दोस्तों यहां पर इसकी एक कंडिशन है आपकी बाइक में डेड लिटर यानि की 1.5 लिटर पेट्रोल रखना ही है तो ही यह बाइक चल पाएगी ओल्व यस किया गया है अब दोस्तों आप में वो भी किया गया और अपर दोस्तों यहां पर फाइबर यूजब यूजब करते हैं दोस्तों गाड़ी की एवरेज को बढ़ाने के लिए यहाँ पे उसका वजन कम कर देते हैं जहाँ पे स्टील की जरूरत होती है वहाँ पे तो दे देते हैं यानि की मेंली टेंक में चैसिस में पर दोस्तों जहाँ पे अगर यहां पफाइबर की अगर स्टील की ज़रूरत नहीं होती है फसकी अजयाबर के लिए फाइबर को बढ़ कोड़ाने के लिए यहां पर फाइबर एउस किया जाता है और दोस्तों तोड़ी दिखने में तोड़ी छोटी हैे और होंडा सेडीplus 130 के मुताबिक थोड़ी छोटी है पर दोस्तों काफी अच्छी है इतनी भी छोटी नहीं है मैं कहता हूं पर काफी अच्छी बाइक है यहाँ पर दोस्तों अबर हम इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो यहाँ पर दोस्तों इसकी प्राइस जो है वो 75-74,000 के आसपास है और इसकी एवरेज की बात करें, तो दोस्तों यहाँ पे इसकी एवरेज 65 और 60 के आसपास आती है, और दोस्तों कमपनी वाले कहते हैं, और दोस्तों मैं आपको एक एवरेज बढ़ाने की एक छोटी सी टीप्स भी दे देता हूं, दोस्तों यहाँ पे एकोनोमी लिखा है, अगर स्लिट को बारे में बता दिया है दोस्तों अगर आपको कुछ क्वेस्चन है तो आप कमेंट बोक्स में पूछ सकते हैं इसके उलावा दोस्तों अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए शेर ओपना को दबाना ना भूले ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए थेंक्यू वेरी माद गोस्तो